कला मनुष्य को रचनात्मकता से ही नहीं, प्रकृति से भी जोड़ती है। राजधानी की Lalit Kala Akademi में आयोजित चित्रकला प्रदर्शनी कला की ये खूबियां उभारने के साथ साथ दर्शकों को भी जीवन के इंद्रधनुषी स्वरूप का संदेश देती है। इस प्रदर्शनी में Vibha Singh, Saba Hassan, Roop Chandra और Sarika की Paintings को शामिल किया गया है। Vibha Singh ने अपनी Paintings में नारी के विभिन्न रूपों को उकेरा है।
मैं अपने पेंटिंग के माध्यम से लोगों को यही बताना चाहती हूँ कि ज़िंदगी में उतार चढ़ाव तो आते ही रहते हैं, पर उसके अलावा उनको खुश रहना चाहिए, ज़िंदगी कलरफुल रहनी चाहिए।
Vibha Singh और Saba Hassan जहां पेशेवर चित्रकार हैं, वहीं Sarika और Roop Chandra उभरती प्रतिभाएं हैं। Roop Chandra क्राफ्ट्स म्यूजियम में रखी टेराकोटा की मूर्तियों, पुराने बर्तन तथा पुराने किले की कुछ कलाकृतियों से काफी प्रभावित हैं और इनकी कलाकृतियों पर इसकी छाप स्पष्ट रूप से देखने को मिलती है। इनकी कलाकृतियों का मुख्य विषय है स्टिल लाइफ।
मैं जहाँ पर भी जाता हूँ तो वहाँ पर कोई भी विषय वस्तु मुझे दिखती है तो मैं उस विषय वस्तु को अपने पेंटिंग का एक विषय बना लेता हूँ तथा उसमें मुझे क्या नज़र आ रहा है उसको मैं हूबहू अपने ब्रश और रंगों के ज़रिए अपनी जो ड्राइंग शीट है उस पर उतारने की कोशिश करता हूँ।
लेकिन प्रदर्शनी का खास आकर्षण है चित्रकार Sarika की कलाकृतियां। उनकी सभी कलाकृतियों फूल, गणेश, त्रिशूल, शंख, शिवलिंग का आधार ओम है और लाल नीले रंगों ने इन्हें और भी आकर्षक बना दिया है।
मैं ज़्यादातर पेंटिंग ओम के माध्यम से बनाती हूँ या फिर कह लीजिए टेक्सचर भी बनाती हूँ, जो मैंने पर इस प्रदर्शनी में सारे ओम की बनाई गई हैं, क्योंकि ओम ही एक ऐसा शब्द है जो ब्रह्मांड में सबसे पहले आया था और सबसे अंत तक भी रहेगा।
इसमें कोई संदेह नहीं कि ये युवा चित्रकार कैनवस रूपी आकाश पर उड़ान भरने में समर्थ हैं। इन्हें इंतजार है तो बस समय और अवसर का।